दोस्तों रमश्कार गुजरात में सर्सों की विजाई में लगबग 10 प्रतिशत की कमी के समाचान मिल रहे हैं जारिए पुरी रिपोर्ट विस्थार से गुजरात राज के सबसे बड़े उत्पादक छेत्र उत्री गुजरात में बुवाई के करीब 3.5 प्रतिशत बढ़ने के समाचार मिल रहे हैं जबकि चालू सीजर में अभी तक की अबदी में गुजरात के प्रमुक रवी स्तिलहन फसल सर्सों की वुवाई में 9.9 प्रतिशत की कमी के भी समाचार हैं ये जानकारी गुजरात राज कर्शी विभाग दोरा जारी किये गए नविनतम आकडों से पता लगी है इस बार बिज़ाई की एक विशेस्ता ये भी बताई जारी है कि गुजरात के 4 में से 3 उत्पादक छेत्र में बिज़ाई में कमी के समाचार हैं गुजरात करशी विवाग ने अपने नविंतम आकड़ों में बताया कि चालू सीजन में अभी तक की अबदी में गुजरात में सरसो की कुल 3,4,700 हेक्टर में बिजाई होई है एक वर्ष की अलोचे अबदी में इस प्रमुक रवी की तिलहन की में 3,38,300 हेक्टर में बुआई हो चुकी थी जो अब 3,47,000 हेक्टर में होई है दोस्तो इससे पता चलता है कि गुजरात में इस बार अभी तक सरसो की बुआई में 33,600 हेक्टर या लगबग 9,93 पत्रिशत की कमी के समाचार है एक और महत्वपूर्ण फैक्ट ये भी है कि गुजरात के 4 में से 3 उत्पादक छेत्रों में इस बार सरसो की तुलनात्मक रोप से नीची बुआई के समाचार है उत्री गुजरात राज के सबसे बड़ा सरसो का उत्पादक छेत्र गुजरात में मना जाता है इसलिए सबसे पहले इसी छेत्र की हम चर्चा करते हैं गुजरात राज केवल उत्री गुजरात में इस बार अभी तक इस तिलहन की प्रमुक फसल की बुआई में व्रद्दी देखी जा रही है और गुजरात करशी बिवाग ने अपने नविन तन्म आकड़ों में ये भी बताया कि चालू सीजन में अभी तक की अबदी में उत्री गुजरात में सरसो की कुल 241,100 हेक्टर में बुआई हुई है पिछले सीजन की कोई अधी हम समिक्षा करें तो इस छेतर में 2,32,600 हेक्टर में बुआई हुई थी इस पस्ट है कि पिछले साल के मुकाबले समान अबदी की तुलना में इस बार अभी तक की अबदी में इस शेतर में सरसे की बुआई में 8,500 हेक्टर या 3,65 प्रतिशत का सुदार हुआ है ये उत्री गुजरात की बात कर रहे हैं इसके उलट यानि विप्रित बात करें तो कच्क में बुआई सबसे अधी घड़ी है और गुजरात के करशी विवाग ने आपने आकड़ों में दावा किया है कि वर्थवान सीजन में अभी तक कच्क में अभी में सरसो की कुल 3400 हेक्टर में विजाई हुई है और पिछले सीजन में ये 54300 हेक्टर में हुई थी जो कि इस बार घटकर 3400 हेक्टर में हुई है इसले ये भी जानकारी मिलती है कि पिछले सीजन के अधी हम समिक्षा करें तो इस बार कच्छ में प्रमुक रवी की फसल तिलहन क यानि सरसो में 23,900 हेक्टर या लगबग 44 प्रतीशत तक की गिरावट है जबकि उत्री गुजरात में इसमें अधिक है उत्री गुजरात में फसल विजाई अधिक है लेकिन कच्छ में 44 प्रतीशत की गिरावट है इसके बाद हम सोराश में बात करते हैं सरसो की वुआई में स 2700 हेक्टर में हुई थी तो बिल्कुल इस पस्ट है कि पिछले सुजन की तुनला में सोरास में इस बार सोरास सरसो की विजाई में 8000 हेक्टर यानि 42.1 प्रतिशवत की गिरावट है मद्दे गुजरात में भी सरसो की विजाई में कमी के समाचार है और गुजरात करशी विवाग ने जो आकड़े जारी की हैं उसमें मद्दे गुजरात में सरसो की कुल 8500 हेक्टर में विजाई हुई है जो की पिछले साल 8600 ह हेक्टर में हुई थी इससे यह जानकरी मिल रही है कि इस बार यहां भी लगबग सो हेक्टर या एक दिश्मलब एक च्छे प्रतिशत की कमी आई है तो कुल मिलाके जानकरी यह मिल रही है कि उत्री गजरात के अंदर सर्सों की बिजाई शांदार है इसके वेप्तिनित कच्छ सोराष्ट और मद्य गुजरात में सर्सों की बिजाई में कमी के समाचार है कुल मिलाकर लगबग 10 प्रतिशत overall सर्सों की बिजाई गुजरात में कम होने के समाचार है दोस्तों याद रखना की आने वाले फरवरी और मार्च सर्सों के लिए बहुत महत्वपून साबित होने वाले हैं क्या ये तेजी के होंगे या मंदी के विशेश रिपोर्ट के लिए संपर करें गौरत लब है कि राजिस्थान सर्सों के उतपादन करने माले में राजियों में सरसे शीष राज मना जाता है यहां पर पूरे देश की लगबग 46.26 प्रतिशत सर्सों का उतपादन होता है उसके बाद हर्याना का नंबर आता है यहां पे 12.60 प्रतिशत की पैदावार होती है उसके बाद 11.38 प्रतिशत मद्य प्रदेश में और 10.49 प्रतिशत उत्र प्रदेश में होती है पक्षमी बंगाल का नंबर इसके बाद आता है या 7.81 प्रतिशत की सरसो का उत्पादन होता है और बाकी सारे राज्यों में 12.32 प्रतिशत का उत्पादन होता है सरसो के लिए राजिस्थान पे नज़र रखना सबसे महतपुन होगा क्योंकि देश का लगबग आदा उत्पादर यानि 46 दश्मरब 0-6 प्रतिशत गाजिस्तान से आता है और उसके बाद हर्याणा, बद्रप्रदेश और उत्रप्रदेश का नमबर आता है गौरतलब है कि राजिस्तान में इस बार सरसो की शांदार विजाई के समाचार मिल रहे हैं और अब तक पूरे देश की बात करें तो गुवाई का रकवाल लगबग 9 प्रतिशत बढ़ने के भी समाचार है गौरतलब ये भी रहता है कि पूरे देश में लगबग 9 प्रतिशत बिजाई के अधिक आकड़े आ रहे हैं राजिस्तान के अंदर भी सरसो की बिजाई के शांदार आकड़े दिखाई दे रहे हैं एक और तेज ठंड पढ़ने से गौरतलब है कि आज से लगबग 20 दिन पहले जब तापमान में लगाता व्रद्दी थी तब हमने आपको अगरे मिशलेशन दिया था कि जनवरी में तेज ठंड पढ़ने के पूरे-पूरे संभावना बन रही है ऐसा ही कुछ आप देखने को मुल रहा है पूतर भारत में तेज शीत लहर के समचार मिल रहे हैं राजिस्तान में भी राजिस्तान ओच हरियाना पंजाब यहां सभी तेज शीत लहर के चपेट में हैं इससे सर्सो को फाइदा भी होगा ऐसे ऐसे किसानों का कहना है दोस्तों आपका क्या कहना है आपके इलाके में सर्सो की क्या पोजिशन है और आपका क्या लगता है कि सर्सो का अनिमानित भाव इस साल क्या रहने की संभावना है दोस्तो सर्सों के ओपर हमारी विशेश रिपोर्ट बिलकुल तयार है जो भी भुकतान का रिपोर्ट लेना चाहता है वो हमसे संपर कर सकता है आप अपने इलाके के सर्सों की फसल की पोजिशन अवश्चे कमेंट बॉक्स में लिखें यूट्यूब चैनल पर अल्डवरी बास्ट गुद लुग एपी ट्रेदिंग